Hello friends, welcome back to our YouTube channel. तो आज के इस वीडियो में आप सभी का स्वागत है। तो आज की इस class में हम करने वाले हैं followership के बारे में। इससे पहले जो हमारा टॉपिक था Leadership के बारे में, क्वालिटीज़ जो है एक लीडर के अंदर होना चाहिए, जो भी उसके फीचर्स थे उसको हमने अपने फर्स्ट पार्ट में कवर कर लिया है। तो आज का जो हमारा टॉपिक है first topic that is followership. जैसे कि आपको पता है Leadership के अंदर क्या किया जाता है, जो भी एम्प्लॉय उनको फॉलो कर रहा है या जो भी हमारे काम में ग्रुप मेंबर के अंदर इंक्लूड है, उन सभी को लेकर हमें क्या करना होता है, वर्क प्लेस पे जो भी हमारा ओपिनियन है, जो भी हमारा गोल है, जो भी हमारे, जो भी चीज़ें हमें अचीव करनी है, उन सभी को हम कंप्लीट करते हैं। अब जैसा कि पता है आपको, कई बार क्या होता है जो followership वो फेल हो जाता है। क्यों हो जाता है? चाहे उसके साथ में ग्रेट लीडर ही क्यों ना रहे, कई बार ये चीज़ें फेल हो जाता है। क्यों हो जाता है? क्योंकि चीज़ें जिस तरीके से होनी चाहिए वैसे चीज़ें नहीं होता है, या जिस तरीके से कंप्लीट किया जाता है काम को उस तरीके से हम नहीं करते हैं। तो जैसा कि आपको पता है जो followership है उसको हम शैडो ऑफ Leadership भी कहते हैं। ये लाइन काफ़ी इंपॉर्टेंट है कि followership को दूसरा नाम क्या दिया जाता है, that is shadow of Leadership. कि हम इसको शैडो ऑफ Leadership क्यों कहते हैं? क्योंकि ये Leadership की एक परछाई है। परछाई जैसे हमारे पीछे पीछे हमारे साथ साथ चलती है, सेम ऐसे ही जो followership है वो एक Leadership के पीछे पीछे चलती है। मीन्स उनके साथ ही हर काम को पूरा करते हैं, जो भी उनका ओपिनियन है, गोल्स है, अचीवमेंट है, उनको साथ मिलकर ही उसको कंप्लीट करते हैं। तो इस तरीके से हम कह सकते हैं कि नो लीडर विदाउट फॉलोअर्स और नो फॉलोअर्स विदाउट Leadership. जिस तरीके से आदमी के साथ में परछाई रहेगी, बिना परछाई के आदमी नहीं है, वैसे बोल सकते हैं कि आदमी के बिना परछाई नहीं है, क्योंकि दोनों का आपस में कनेक्टिविटी है, आपस में कनेक्ट ही रहते हैं हमेशा, चाहे कुछ भी रहे। सेम ऐसे ही एक लीडर के बिना एक फॉलोअर्स नहीं हो सकता, एक फॉलोअर्स के बिना एक लीडर नहीं हो सकता। तो ये एक काफ़ी इंपॉर्टेंट लाइन था जो कि followership को डिफाइन करता है। नेक्स्ट जो पॉइंट है वो है सिग्निफिकेंस ऑफ गुड followership, कि एक जो गुड followership के अंदर क्या-क्या सिग्निफिकेंस होने चाहिए, कौन-कौन से पॉइंट्स, पॉइंट जो है इसके अंदर इंक्लूड होने चाहिए। अब जैसे क्या होता है, followership problem are exhibited in low productivity, a poor work ethics, low morals, destruction from goals, unsatisfied customer, low opportunities, unnecessary cost, degraded product qualities and weak competitiveness. इसका मतलब है कि जैसे कई बार क्या होता है कि एक फॉलोअर्स के अंदर ही कई बार क्या होता है, हम अपने एथिक्स से पीछे हो जाते हैं कि हमारा जो उद्देश्य है, हमारे क्या एथिक्स होने चाहिए, क्या नैतिक मूल्य होना चाहिए, वो हम फॉलो नहीं करते हैं। हम चीज़ों के प्रति मतलब अपने गोल से डिस्ट्रैक्ट हो जाते हैं, हम अपने कस्टमर को सेटिस्फाई नहीं कर पाते, हमारी जो अपॉर्चुनिटीज़ है वो लॉस्ट हो जाती है, अननेसेसरी कॉस्ट बढ़ जाते हैं, हमारी जो क्वालिटीज़ है प्रोडक्ट की वो कम हो जाते हैं। साथ में हम क्या करते हैं, जो भी एक कॉम्पिटि-, कंपटीशन चल रहा है मार्केट में उस पर हम साथ-साथ नहीं चल पाते, हम वीक हो जाते हैं। तो क्या हो जाता है, ये जो एक गुड followership के अंदर इन चीज़ों का नहीं होना चाहिए। विदाउट इन सभी चीज़ों का एक जो followership है वो काफ़ी बेहतर तरीके से, इफेक्टिव तरीके से कंप्लीट होता है।
उसके बाद है qualities of the good followers. अब जो हमें फॉलो कर रहा है या जो हमारे साथ में है, जो हमारे एम्प्लॉय है, जो हमारे साथ काम कर रहे हैं, हमारे ग्रुप मेंबर है, उनके अंदर कौन कौन सी क्वालिटीज़ होनी चाहिए, कौन कौन से गुण होने चाहिए। सबसे फर्स्ट है स्किल एंड कॉम्पिटेंस। इसका मतलब है कि एक एम्प्लॉयर्स के अंदर या एक जो फॉलोवर्स है, जितने भी फॉलोवर है जो हमारे साथ काम कर रहे हैं, उनके अंदर स्किल होनी चाहिए, उनके अंदर कौशल विकास होना चाहिए सही तरीके से, ताकि हमारा जो भी टास्क है वो डायरेक्टेड जा सके, हमारा जो Leadership है वो इफेक्टिव हो सके, हम काम को प्रॉपरली कर सके, अननेसेसरी प्रॉब्लम के और हम लोग अपने कॉस्ट को कम करते हुए अपने काम को इफेक्टिव तरीके से कर सके। साथ ही अपने जो भी हमारे एम्प्लॉय है, जो भी हमारे फॉलोवर्स है, उनको हम ट्रेन कर सके, अपडेटेड कर सके टाइम टू टाइम और कॉम्पिटेंट कर सके कि कॉम्पिटिशन के अकॉर्डिंग उनको हम तैयार कर सकें। तो ये एक फॉलोवर्स के अंदर गुण होना चाहिए, क्योंकि उसके अंदर जब स्किल रहेगा तभी तो हम उसको डेवलप कर सकते हैं, अदरवाइज़ तो हम कर ही नहीं सकते, हमारे सारे एफर्ट्स जो है वो लॉस हो जाएंगे। तो कहने का मतलब है कि जो एक गुड फॉलोवर्स है उसके अंदर ये क्वालिटीज़ होने चाहिए कि स्किल होना चाहिए उसके अंदर सही तरीके से। गुड लिसनर होना चाहिए। अब जैसे कि पता है आपको कि लिसनिंग जो है हमारी लाइफ का ही बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है। जब हमारी लाइफ का इंपॉर्टेंट पार्ट है तो वो हमारे वर्क प्लेस का तो ऑलरेडी होना होगा ही होगा। तो one of the main quality of a followers is a good capability to listen effectively. जैसे कि आपको पता है कि एक गुड लिसनर के अंदर या गुड एक फॉलोवर्स के अंदर ये गुण होने चाहिए, ये क्वालिटीज़ होने चाहिए कि वो क्या करे, हर चीज़ों को लिसनिंग का जो एक तौर तरीका है उसकी, उसके अंदर ये कैपेबिलिटी होनी चाहिए, दक्षता होनी चाहिए, क्योंकि only a good listener can interpret with message is given to him. क्योंकि आपको जैसे कि पता है एक सही तरीके से जो श्रोता है, सुनने वाला पर्सन है, अगर वो सही तरीके से चीज़ों को सुनेगा तभी एक्चुअल में उसे पता रहेगा कि मैसेज एक्चुअल में है क्या। और साथ ही जब उसको पता रहेगा कि एक्चुअल में मैसेज है क्या, इन्फॉर्मेशन है क्या, उसे काम क्या करना है, तभी वो क्या करेगा, अपनी ड्यूटीज़ को एक्सपेक्टेड तरीके से कर कर पाएगा। या हम ऐसे भी कह सकते हैं कि जब उसे सही फॉर्म में चीज़ों को पता रखेगा, सही चीज़ों में उसको सारी नॉलेज रहेगी, तभी एक्चुअल में वो अपने काम को इफेक्टिव तरीके से कर सकता है। Only then can we deliver according to expectation. और साथ में ही जैसे भी उसका एक्सपेक्टेशन है उसके अकॉर्डिंग ही वो मैसेज को डिलीवर करेगा या काम को पूरा करेगा। तो ये था गुड लिसनर के बारे में। जैसे कि आप वीडियो को ही देख लो, अगर आप सही तरीके से नहीं सुनते हो तो विदाउट सही तरीके से सुने इन वर्ड्स का कोई मतलब ही नहीं रह जाता, क्योंकि आप वीडियोस के थ्रू आप पढ़ना चाहते हो तो एक्चुअल में आप वॉइस को सही तरीके से सुनोगे तभी आपको पता चल पाएगा कि एक्चुअल में ये जो कॉन्सेप्ट है, ये जो पॉइंट है, ये क्या बताता है। तो कहने का मतलब है कि एक फॉलोवर्स के अंदर गुड लिसनर होना काफ़ी ज़रूरी है। हार्ड वर्किंग, हार्ड वर्किंग होना चाहिए, मेहनती होना चाहिए, तभी वो काम को कंप्लीट करेगा। चाहे हम उसको किसी भी तरीके से इंस्ट्रक्शन दे, टीचिंग करे, तो एक्चुअल में जब वो हार्ड वर्किंग होगा तभी इस तरीके की काम को वो कर पाएगा।
कोलैबोरेट होना चाहिए कि उसके अंदर ये एबिलिटी होनी चाहिए कि जो भी काम है वो ग्रुप के थ्रू जब हम उसको कंप्लीट करते हैं तो उसके अंदर ये एबिलिटी होनी चाहिए, गुण होने चाहिए कि कोलैबोरेट कर सके, लोगों के साथ मिलकर काम कर सके। ऐसा नहीं है कि एक्चुअल में वो लोगों के साथ ही काम नहीं करना चाहता, वो चाहता है मैं हर काम को खुद ही करूँ, तो ऐसा नहीं होना चाहिए। कोलैबोरेशन होना चाहिए, कोलैबोरेटिव होना चाहिए ताकि हर काम को वो ग्रुप के अंदर इफेक्टिव तरीके से उसको कंप्लीट कर सके, सुपरविज़न कर सके। एक लीडर के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है कि चीज़ों को सही तरीके से देखे, सुपरविज़न कर सके, साथ ही जो भी टास्क है उसको सही तरीके से, से सक्सेस कर सके अपने फॉलोअर्स के थ्रू। तो ये उसके अंदर एक गुण होना चाहिए फॉलोअर्स के अंदर, दैट इज़ कोलैबोरेट। उसके बाद है फेयर डिस्क्रिशन, मतलब जितने भी हमारे फॉलोअर्स है उसके अंदर एक हाई वैल्यूज़ होनी चाहिए, साथ ही उसके अंदर ये जजमेंट होनी चाहिए कि वो एबल होना चाहिए चीज़ों को देखने के लिए कि किस तरीके से हमारा डायरेक्शन होना चाहिए अपने गोल्स को अचीव करने के लिए। साथ ही हमारे ऑर्गेनाइजेशन के अंदर, हमारे सोसाइटी के अंदर जो भी एथिक्स है उसका हम पालन करें, उसके अगेंस्ट ना जाए। तो ये क्या है, एक फेयर डिस्क्रिशन होना चाहिए। सेल्फ मोटिवेटेड होना चाहिए। मोटिवेटेड पर्सन तो हर फील्ड में हर जगह ही ज़रूरी है, क्योंकि अगर वो मोटिवेटेड ही नहीं रहेगा तो अपने काम को सही तरीके से नहीं कर पाएगा, चीज़ों से घबरा जाएगा। सो हम कह सकते हैं कि एक जो फॉलोवर्स है या एम्प्लॉय है, या अगर उसको हम रियल लाइफ से ही कंपेयर करें तो सेल्फ मोटिवेटेड होना सभी पर्सन के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अब इसमें भी यही कह रखा है, effective followers hold themselves accountable to try their best, get all their work done and help achieve goals. इसके साथ में अगर वो सेल्फ मोटिवेटेड है तो चीज़ों को सही तरीके से इवेलुएट कर सकेगा, हेल्प कर सकेगा और अपने जो भी उनका गोल है उनको अचीव करने में हेल्प कर सकता है, अपने वर्क को कंप्लीट फॉर्म में लेके आएगा, उसको डन करेगा। तो सेल्फ मोटिवेटेड होना चाहिए, लॉयल्टी होनी चाहिए। लॉयल्टी काफ़ी स्ट्रॉन्ग पॉइंट होता है क्योंकि ये हमारे एक सेंस को प्रेजेंट करता है कि हमारे एक बिहेवियर को बताता है कि हम किस तरीके से लॉयल है अपने काम के प्रति, अपने एक बिहेवियर के लिए, या हमारा जो व्यक्तित्व है वो कितना लॉयल्टी पूर्वक है। तो एक जो फॉलोअर्स है अंदर वो सबसे पहले तो लॉयल होना चाहिए अपने काम के प्रति, तो लॉयल्टी होना काफ़ी ज़रूरी है। Followers have an obligation to the loyal और to their organization and good followers do that diligently, कि उसके अंदर ये गुण होना चाहिए, एबिलिटी होनी चाहिए कि वो सबसे पहले तो अपने काम के प्रति, अपने ऑर्गेनाइजेशन के प्रति लॉयल होना चाहिए। तो ये थे कुछ पॉइंट्स जो कि बताते हैं कि एक फॉलोवर्स के अंदर कौन-कौन से गुण होने चाहिए, कौन-कौन से क्वालिटीज़ होने चाहिए गुड फॉलोवर्स के अंदर। अब जो नेक्स्ट पॉइंट है वो है importance ऑफ followership, कि followership अब ज़रूरी क्यों है, importance क्या है, उसकी क्या महत्व है। तो सबसे फर्स्ट पॉइंट है effective followership is an essential building block to effective leadership, कि एक जो इफेक्टिव followership है वो एक इफेक्टिव leadership के लिए काफ़ी इसेंशियल चीज़ है, काफ़ी आवश्यक चीज़ें हैं चीज़ों को बिल्डअप करने में या उसको एक तरीके से इफेक्टिव करने में। जो इफेक्टिव followership है वो इफेक्टिव leadership के लिए काफ़ी हेल्पफुल है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है।
Effective followers have the courage to accept responsibility, challenges, authority, participate in changes and serve the need of the organization. Effective followers के अंदर ये एक तरीके से बोल सकते हैं एबिलिटी होनी चाहिए या ये चीज़ें उसके अंदर होनी चाहिए कि वो अपने जो भी उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, जो भी उसका दायित्व बनता है, वो उसको सही तरीके से समझे, उसको एक्सेप्ट करे, चैलेंजेस को एक्सेप्ट करे, जो भी उसका अधिकार है, अथॉरिटी है, उसको सही तरीके से समझे, पार्टिसिपेट कर सके, अगर कोई चेंजेस आता है तो उसके अकॉर्डिंग ही अपने आप को चेंज कर सके, ताकि ये सारा चीज़ क्या करेगा, हमारे ऑर्गेनाइजेशन के अंदर जो भी नीड्स है उसको कंप्लीट करने में, उसको सर्व करने में हेल्प करेगा। तो ये एक इफेक्टिव followership के अंदर का होना काफ़ी ज़रूरी है, जो कि क्या बताता है, हमारे जो followership है उसके महत्व को बताता है। जो इसका थर्ड पॉइंट है वो है without followers there are no leaders, कि बिना फॉलोवर्स के कोई लीडर का महत्व ही नहीं रह जाता है, क्योंकि अभी हमने पढ़ा था नो लीडर विदाउट फॉलोवर्स और नो फॉलोवर्स विदाउट लीडर्स, एक दूसरे के बिना ये अधूरे हैं। For any project of organization to succeed there must be people who willingly and effectively follow just as there must be those who. इसका मतलब है कि जैसे कि आपको पता है किसी भी प्रोजेक्ट को कंप्लीट करने में जितने भी पीपल उसके साथ में जुड़े हुए हैं उनका आपस में फॉलो करना या आपस में एक दूसरे के साथ में समन्वय बना के रखना, कोऑर्डिनेशन बना के रखना काफ़ी इफेक्ट ज़रूरी हो जाता है, क्योंकि काम को इफेक्टिवली करने के लिए सारे पॉइंट्स एक फॉलोवर्स के अंदर होने चाहिए, जो कि हमारे followership के महत्व को बताता है। Leadership and followership are fundamental rules. जैसा कि हम इसको अगर हम थियोटिकली देखा जाए तो ये बताता है कि एक फंडामेंटल रूल्स है जो कि बताता है कि इंडिविजुअली शिफ्ट इनटू और out of under various condition की किसी भी कंडीशन में उससे हम कैसे निकल सकते हैं, उस कंडीशन के अंदर हम कैसे जाके किसी भी काम को इंडिविजुअली कंप्लीट कर सकते हैं। Every one leader included is a follower at one time. जैसे कि आपको पता है हर एक लीडर एक टाइम पे एक फॉलोवर्स भी होता है, एक टाइम पे वो एक लीडर भी होता है, मतलब हर तरह के रोल उसको पे करना होता है। Indeed, most individual, even those in position of authority, have some kind of boss or super, supervi-, uh, supervisor. अब जैसे कि पता है कि इस चीज़ों को छोड़ के, मतलब इंडीड मोस्ट इंडिविजुअली कि क्या, क्या होता है, ज़्यादातर इंडिविजुअल अगर देखा जाए तो हर एक पोजीशन में लोगों को अपनी अथॉरिटी, जो भी उनका बॉस है या जो भी उनका सुपरवाइज़र है उसके अकॉर्डिंग ही चीज़ों को वो कंप्लीट करें। तो एक फंडामेंटल रूल है जो कि बताता है कि हर एक कंडीशन में एक Leadership को, एक followership को इनके अकॉर्डिंग ही चलना चाहिए। तो ये हमारे क्या बताते हैं importance of followership के बारे में। उसके बाद है ORGANIZATION WIDE LEADERSHIP, कि एक ऑर्गेनाइजेशन वाइड तभी होता है कि अपने Leadership के हेल्प की वजह से, या जो भी उनके Leadership की एक क्वालिटीज़ है, एक उसका जो importance है, या जिस तरीके से वो चीज़ों को सक्सेसफुल बनाता है, तो ये सारी चीज़ें उसके ऑर्गेनाइजेशन को काफ़ी वाइड बनाता है, काफ़ी मतलब बड़ा बनाता है या उसको जो है गुडविल प्रदान करता है। तो ये इसके अंडर आ जाता है जिसको हम कहते हैं ORGANIZATION WIDE LEADERSHIP।
अब जैसा कि हमें पता है कि एक Leadership क्वालिटीज़ जो है उसका डेवलप होना हमारे ऑर्गेनाइजेशन को बड़ा बनाने में या उसको वाइड एक नाम देने में हेल्प करता है, क्योंकि जैसा कि आपको पता है कोई भी ऑर्गेनाइजेशन वाइड तभी कहलाता है, उसकी गुडविल तभी होती है जब उसके अंदर जो Leadership का काम है वो काफ़ी क्वालिटीज़ है उसके अंदर, मतलब कि उनके जो Leadership का जो काम है वो काफ़ी इफेक्टिव है, काफ़ी अच्छा है, उसका नाम भी अच्छा है, उसका काम भी अच्छा है। दैट हम कह सकते हैं कि जो उनकी Leadership क्वालिटीज़ है वो काफ़ी अच्छी है, इस वजह से जो ऑर्गेनाइजेशन है वो काफ़ी वाइड है। इसके अंदर ये चीज़ें काफ़ी इंक्लूड की जाती है कि जो एक Leadership है वो हमेशा क्या होना चाहिए, एक उसकी जो थिंकिंग है वो हमेशा फ्यूचर को लेके ही मतलब कि पॉजिटिवली होना चाहिए, फॉरवर्ड थिंकर होना चाहिए, हर चीज़ों को विजुअलाइज करने का उसके अंदर ये गुण होना चाहिए। उससे क्या होगा, जो ऑर्गेनाइजेशन है उसको काफ़ी बेनिफिट मिलेगा। अब बेनिफिट मिलेगा तो ऑब्वियसली ऑर्गेनाइजेशन काफ़ी वाइड होगा, उसकी गुडविल बढ़ेगी। Leadership उसके बारे में आगे है, organization leadership is a management. Organization leadership को हम एक मैनेजमेंट का अप्रोच देते हैं, एक नाम देता है, जिसके अंदर क्या होता है, जो लीडर है वो हेल्प करता है स्ट्रेटेजिक गोल्स को प्राप्त करने में, जो भी उनका एक मोटिवेटिंग इंडिविजुअली वर्क है उन सभी को कंप्लीट करने में, या ये हेल्प करेगा आपका जो भी गोल है उसको अचीव करने में। उसके बाद ये है जो organization leadership is about leading and management individually toward achieving a strategic organization goals. कि एक Leadership क्या करेगा, ऑर्गेनाइजेशन के अंदर जो भी उसका लीडिंग का काम है, जो भी उसका मैनेजमेंट का काम है, उसको इंडिविजुअली और ग्रुप के थ्रू, मतलब दोनों तरीके से वो क्या करेगा, सिर्फ और सिर्फ अपने स्ट्रेटेजिक ऑर्गेनाइजेशन गोल्स को वो अचीव करेगा। उसका मेन मोटिव यही रहेगा। So it is change agent, someone who sees the big picture but also understand the processes और step to making change happen. तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है कि एक जो Leadership है उसके अंदर ये जो वो सोचता है कि बिग पिक्चर, मतलब बिग पिक्चर यहाँ पे ये इसलिए यूज़ किया गया जैसे हम सोचते हैं कि हमारे ऑर्गेनाइजेशन का बहुत बड़ा नाम हो या हमारा जो बिजनेस है वो काफ़ी लार्ज एरिया पे हो, तो जब हम इसके बारे में सोचते हैं तो सबसे पहले तो ये होना चाहिए ना कि हम कामों को अच्छे तरीके से अंडरस्टैंड कर सके, चीज़ों को सही तरीके से कर सके, स्टेप बाय स्टेप हर चीज़ को कंप्लीट कर सके। तो ये सारी चीज़ें हैं जो कि हेल्प करता है हमारे ऑर्गेनाइजेशन को एक वाइड रूप देने में, उसको एक गुडविल प्रोवाइड करने में। तो ये सारी चीज़ें आ जाती है हमारे ORGANIZATION WIDE LEADERSHIP के अंदर। तो I think आपको ये क्लियर हो गया होगा। देखो इन चीज़ों से ना एग्जाम में ज़्यादा क्वेश्चन नहीं आता है, बट मैं हमेशा कहती हूँ कि हमेशा आपको अपने सब्जेक्ट के ऊपर कमांड होनी चाहिए, आपको हर चीज़ें पता होनी चाहिए। ऐसा नहीं कि ये चीज़ें हमारे एग्जाम में नहीं आता तो इस चीज़ को हम स्किप कर देंगे। आपको सब कुछ पता होना चाहिए, चाहे उसके बारे में इन्फॉर्मेशन कम ही क्यों ना हो, बट आपको हर चीज़ के बारे में नॉलेज हो। इस वजह से मैं किसी भी कॉन्सेप्ट को स्किप नहीं करती हूँ, किसी भी चीज़ों को इग्नोर नहीं करती हूँ। अगर वो छोटा सा भी पॉइंट हो तो मैं आपको इतना आइडिया ज़रूर दे देती हूँ कि वो चीज़ें अगर बाई चांस आपके एग्जाम में आ जाता है तो आप उसको हैंडल कर सके, आप उसके बारे में आंसर बता सकें।
उसके बाद में कुछ इसके अलग पॉइंट है। The essential skills and mindset of organization leadership according to Ellington include, कि जैसे कि आपको पता है कि एक जो ऑर्गेनाइजेशन Leadership के अंदर जो होना चाहिए, मतलब जो स्किल उसके अंदर होने चाहिए, जो माइंडसेट होना चाहिए, उनमें किन किन चीज़ों को इंक्लूड किया जाता है, मीन्स कौन से गुण इसके अंदर में होने चाहिए। जैसे हम बोलते हैं ना कि तुम्हारे अंदर ये चीज़ होनी चाहिए, सेम ऐसे एक ऑर्गेनाइजेशन के अंदर जो Leadership का रोल निभाता है उसके अंदर कौन कौन से गुण होने चाहिए। सबसे फर्स्ट है problem solving and decision making, कि सबसे पहले उसके अंदर ये गुण होना चाहिए, स्किल होनी चाहिए कि वो अपने प्रॉब्लम को सॉल्व कर सके, डिसीजन को ले सके, डिसीजन मेकिंग वाला होना चाहिए कि हर तरह के एक डिसीजन को लेने की एक एबिलिटी, एक स्किल उसके अंदर होनी चाहिए। कम्युनिकेटिंग स्पेशली लिसनिंग इफेक्टिवली, कि हमेशा उसको क्या होना चाहिए, कम्युनिकेटिंग आनी चाहिए, मतलब दूसरों के साथ में किस तरीके से बातचीत करेंगे वो आनी चाहिए, स्पेशली उसको लिसनिंग आनी चाहिए, क्योंकि लिसनिंग जो है काफ़ी इंपॉर्टेंट रहता है। जब आप चीज़ों को सही तरीके से सुनोगे देन तभी आप उस चीज़ों को अच्छे तरीके से एक्सप्लेन कर पाओगे, उस चीज़ को कंप्लीट कर पाओगे। अब जैसे कि आपको पता है, आप सही तरीके से पढ़ोगे, समझोगे, सुनोगे, तभी तो आप एग्जाम को अच्छे तरीके से दे पाओगे। सेम ही अगर हम इसी चीज़ को अपने ऑर्गेनाइजेशन में अप्लाई करें तो अगर हम चीज़ों को सही तरीके से लिसन करेंगे, सही तरीके से अंडरस्टैंड होंगे चीज़ों से, तभी हम क्या करेंगे, अपने चीज़ों को इफेक्टिव तरीके से कंप्लीट करेंगे। तो यही है कि communicating specially listening effectively. Then उसके बाद है relationship एंड टीम बिल्डिंग। हमें हमारे अंदर ये गुण होना चाहिए कि हम टीम के साथ में बिल्डिंग, अपना जो relationship है वो काफ़ी अच्छे तरीके से, काफ़ी स्ट्रॉन्ग होना चाहिए हमारा। जैसे कि आपस में एक फ्रेंडशिप होती है कि हमारे जो भी फ्रेंड है उनके साथ में हमारी बॉन्डिंग काफ़ी अच्छी रहती है। सेम ऐसे ही वर्क प्लेस पे हमारा जो टीम है उनके साथ में हमारा जो रिलेशन है वो काफ़ी अच्छा होना चाहिए, including developing leadership potential in other, कि साथ में इन चीज़ों को भी इंक्लूड किया जाता है कि आप अपने Leadership के अंदर ये डेवलपमेंट रख सके या चीज़ों को डेवलपिंग करने वाला आपका जो माइंडसेट है वो होना चाहिए। Identify future innovation and opportunities, आपको क्या है फ्यूचर के लेके जो भी इनोवेशन है, जो भी आप एक अनुसंधान करोगे, जो भी आपके सामने अपॉर्चुनिटीज़ है, जो भी आपके सामने एक एक आपके सामने एक अपॉर्चुनिटीज़ आ रखी है, तरह तरह की चीज़ें आ रखी है, तो वो सारी चीज़ें आपको आइडेंटिफाई करने आना चाहिए। आइडेंटिफाई का मतलब है कि वो चीज़ें आपके बिजनेस के लिए सही है, गलत है, आप उस चीज़ को कैसे अप्लाई करोगे या उस चीज़ों में किस तरीके से चेंजेस लाओगे, तो ये सारी चीज़ें आइडेंटिफाई करने आपको आनी चाहिए। Understanding business environment and operation, कि बिजनेस पर्यावरण के अंदर जो भी चीज़ें हो रही है, जो भी हैपनिंग हो रही है, जो भी चीज़ें हो रही है, ऑपरेशनिंग का काम हो, फंक्शनिंग का काम हो, मैनेजमेंट का काम हो, वो सारे आपको अंडरस्टैंडिंग होनी चाहिए, मतलब आपको समझने योग्य होने चाहिए कि इन चीज़ों का आप समझ सके कि बिजनेस के अंदर किस तरीके से पर्यावरण अपना काम करता है, अपना प्रभाव डालता है, जो भी ऑपरेशनिंग का काम है, फंक्शनिंग का काम है, वो किस तरीके से कंप्लीट होता है, किस तरीके से इनमें चेंजेस आते हैं, उनको हम दूर करते हैं, मतलब ऑल ओवर हर चीज़ आपको अंडरस्टैंड होने वाला जो स्किल है वो आपके अंदर होने चाहिए।
यूजिंग इंटीग्रिटी एंड एथिक्स, और ये काफ़ी इंपॉर्टेंट टाइम इंपॉर्टेंट लाइन है कि आपको क्या है, अपने नैतिक मूल्य को, इंटीग्रिटी को आपको पहचानना होना पहचानना होगा, साथ ही उनको यूज़ करना होगा। Thinking strategically, system wide and holistically, कि आपका जो एक भावना है, आपकी जो थिंकिंग है वो स्ट्रेटेजिकली होनी चाहिए। आप चीज़ों को स्ट्रेटेजी, जैसे हम बोलते हैं ना कि हमारी स्ट्रेटजीज होनी चाहिए हमारे पढ़ाई को लेके, हमारे लाइफ को लेके, सेम ऐसे बिजनेस प्लेस पे आपको सिस्टम वाइड होना चाहिए। आप किस तरीके से सिस्टमेटिकली हर चीज़ को कंप्लीट करते हो, ये गुण होना चाहिए। सिस्टमेटिकली हर काम को कंप्लीट करना है आपको। Spreading the organization vision and inspiring other to share in that vision. और आपके अंदर क्या करना है, ऑर्गेनाइजेशन का जो भी एक दृश्य है, विज़न है, उसको आपको स्प्रेडिंग करना है। स्प्रेड करना मतलब फैलाना है उसको कि ऑर्गेनाइजेशन के अंदर हमारा क्या रवैया होना चाहिए, हमें क्या किस तरीके से चीज़ों को देखना है, साथ ही इंस्पायर करना है दूसरे अदर पर्सन को जो कि हमारे साथ काम कर रहे हैं वर्क प्लेस पे। तो ये सारे पॉइंट्स थे जो कि एक हमारे वर्क प्लेस पे हमारा जो ऑर्गेनाइजेशन है उसके अंदर ये चीज़ें होनी चाहिए। तो आई थिंक आपको ये क्लियर हो गए होंगे और इन चीज़ों को देख के आप चाहो तो इसके अंदर और पॉइंट्स को इंक्लूड भी कर सकते हो जो कि आपके इसी कॉन्सेप्ट से रिलेटेड होने चाहिए। ऐसा नहीं कि आप इन चीज़ों से अलग ही चीज़ बताओ, मतलब चीज़ों को समझ के उन चीज़ों के बारे में अच्छे तरीके से आप समझ के इनके बारे में आप दो चार पॉइंट जो भी आपके माइंड में आ रहा है आप उसको अंदर इंक्लूड भी कर सकते हो और अपनी तरफ से भी डिफाइन कर सकते हो। तो आई थिंक आपको यहाँ तक क्लियर हो गया होगा। तो हमारा जो नेक्स्ट टॉपिक है वो है कम्युनिकेशन। कम्युनिकेशन काफ़ी इंपॉर्टेंट है और जैसे कि आपको पता है कम्युनिकेशन जो अब हमारा सब्जेक्ट है उसको भी इसी चैनल पे काफ़ी अच्छे तरीके से हमने डिफाइन कर रखा है। यहाँ पे आपका ये जो टॉपिक है, कॉन्सेप्ट, इसके अंदर काफ़ी कम चीज़ें हैं। इसको जो बेहतर तरीके से काफ़ी एक बोलते हैं काफ़ी अच्छे तरीके से ब्रीफली तरीके से हमने अपने उस वीडियो में उसमें हमने डिस्कस किया है। तो अगर आप चाहो तो वहाँ से भी आप उन चीज़ों को देख सकते हो। तो हमारा जो ये कम्युनिकेशन का जो पॉइंट है, ये जो टॉपिक है, इसको हम अपने नेक्स्ट वीडियो में कवर करेंगे। आज की इस वीडियो में बस इतना ही करेंगे। आई होप जितना मैंने आपको समझाया, जितना चीज़ें आपको बताया है, आपको सारी चीज़ें क्लियर हो गया होगा। अगर कोई भी पॉइंट है या कोई भी कॉन्सेप्ट है जो कि आपको समझ नहीं आया है या कोई भी कन्फ्यूज़न आ रहा है तो आप कमेंट्स के थ्रू पूछ सकते हो। साथ ही अगर आप वीडियो के यहाँ तक बने हुए तो thank you so much video के यहाँ तक बनने के लिए। साथ ही वन रिक्वेस्ट है, वीडियो को लाइक करें और चैनल को शेयर ज़रूर करें और अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में जिसमें हम स्टार्ट करेंगे कम्युनिकेशन के बारे में। आज की क्लास में बस इतना ही। वीडियो अगर पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को शेयर करें, सब्सक्राइब करें, प्लेलिस्ट को शेयर करें।